नमस्कार, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel TET pass all पर।
हाँ नमस्ते सर।
हाँ नमस्ते, कौन?
हाँ सर मैं जो है डिस्ट्रिक्ट झांसी से बोल रहा हूँ सर।
हम्म।
प्रवीण कुमार पटेरिया।
हम्म बताइए।
सर हम यही आपकी वीडियो वगैरह देखते रहते हैं।
हम्म हम्म।
काफी अच्छा लगता है आप मोटिवेशन पहले तो आशा छोड़ चुके थे।
हम्म।
तो सर मेरा सवाल ये था कि मैं ये सुपर TET PASS नहीं हूँ।
हम्म।
टेट 2011 में किया था।
ठीक है।
तो सुपर टेट का कुछ इशू रहेगा क्या?
आपने दो हज़ार ग्यारह में टेट किया तो उसके पहले कोई टीचर ट्रेनिंग कोर्स किए होंगे ना?
हाँ सर बीएड किया था।
हम्म बीएड किए हुए हैं 2011 TET PASS हैं।
जी।
और उसके बाद भी कभी TET PASS किए हैं?
सर उसके बाद जो है दो बार और डाला था लेकिन निकला नहीं।
अच्छा ये उनहत्तर हज़ार आया था तो इसको दिए थे?
नहीं सर बहत्तर हजार आठ सौ पच्चीस में थे।
अच्छा बहत्तर हज़ार आठ सौ पच्चीस में थे। चलिए कोई बात नहीं।
जी।
आ, सुपर टेट जो है वो जो नई भर्तियां आ रही हैं
जी।
तो उनमें सुपर टेट यूपी गवर्नमेंट करा रही है।
जी।
चूँकि धीरे धीरे जो है आ, मानक कड़े होते जा रहे हैं तो जो है नए मानकों के साथ नई नई चीज़ें लागू हो रही हैं। जैसे अभी देखिए बिहार में भर्ती हुआ है तो वहाँ पर जो है दो दो एग्जाम हुए हैं।
जी। जी।
वहाँ पर आयोग ने कराया है। ऐसे ही यूपी के अंदर भी नया आयोग बन रहा है, वो जब कराएगा तो जैसे सुपर टेट हुआ था वैसे ही सुपर टेट होगा। हो सकता है यहाँ भी दो पेपर हो, जैसे वहाँ प्री मेंस हुआ है बिहार में।
हाँ।
तो वो तो राज्य सरकार जब भर्ती निकालेगी इक्यावन हजार के आसपास सुनने में आता रहता है, तो उस पर तो सुपर टेट होगा, उसमें सुपर टेट निकाल करके तब जो है ज्वाइनिंग होगी।
हाँ हाँ। हाँ हाँ।
और सुनते हैं आप लगातार तो हर चीज़ हम बताते ही रहते हैं कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति के तहत जो है बहुत सारी चीज़ें हो रही हैं।
हाँ,
2011 वाला टेट जो है वो एक्सपायर हो गया था तो लाइफ टाइम हो गया अब।
पता है सर।
हम्म तो वो सब इसीलिए किया जा रहा है कि जो पद खाली हैं सारे भरने हैं और जो पुराने कैंडिडेट्स हैं उन्हीं को लेने की योजना है।
हम्म।
तो अभी इंतज़ार हो रहा है बीएड जो गजट जारी हुआ था 2018 में प्राइमरी के लिए वैलिड किया गया था, वो गजट जो है रद्द हो गया, जानते होंगे।
अच्छा। सर आज ये मैं सीट सीटेट निकला हुआ था।
हम्म हम्म।
तो अब चूंकि आपसे क्या म- मतलब छिपाना है।
हम्म हम्म।
क्या है उम्र के साथ हर समय को बदलता रहता है समय।
हम्म हम्म।
तो पढ़ाई थोड़ा सा अब कमजोर पड़ गए थे। तो उस हिसाब से पहले ध्यान नहीं दिया।
चलिए।
आज सीटेट के लिए हम गए थे।
हम्म हम्म।
तो बताया कि भाई जो है बीएड तो भर नहीं पाएगा प्राइमरी के लिए क्योंकि गजट रद्द चल रहा है।
हम्म हम्म।
तो हमने कहा यार सर बताते रहते हैं कि बीटीसी वगैरह अ, डाल के कर दो।
हम्म
तो उन्होंने बताया बोला फिर आप सेकंड पेपर में भी बीटीसी डालेंगे क्या? उसमें बीएड डालेंगे तो फिर ये मिक्स हो जाएगा आप नहीं डाल पाएँगे।
हम्म हम्म।
तो इस वजह से फिर आज फॉर्म नहीं डाल पाए आज लास्ट डेट था।
चलिए कोई बात नहीं, या तो आप जो है बीएड दिखा करके सेकंड वाला डाल दिए होते या फिर डीएलएड दिखा करके डीएलएड से ही दोनों भर देते, क्योंकि आ, जब आप एग्ज़ाम दे लेते हैं सर्टिफिकेट मिल जाता है तब तक कहीं कोई चेकिंग नहीं होती है, कोई नहीं पूछने जाता है आपने जो जानकारी दी है सही दी है या नहीं।
हम्म।
जब आप जब भी किसी की नौकरी लगती है तब देखा जाता है आपने कौन सा टीचर ट्रेनिंग किया है और टेट सी टेट जो आप दिखा रहे हैं वो कौन सा पास किए हैं, और जब पास किए हैं तो उस वक्त क्या नियम कानून थे।
हाँ हाँ। जी। हम्म, हाँ हाँ हाँ।
खैर चलिए कोई बात नहीं, आप अगर जो है चाहे होते डीएलएड दिखा के भर देते, कोई दिक्कत नहीं था। खैर कोई जरूरी नहीं है, आप एक बार ऑलरेडी पास हैं 2011 वाला।
हाँ सर।
वो तो हम इसलिए कहते रहते हैं कि मैक्सिमम लोग जो है कहीं ना कहीं अपने रोजगार में, काम धंधा में कहीं लगे हुए हैं, पढ़ाई से बिल्कुल अलग हो गए हैं।
हाँ सर बस यही था।
हाँ, तो लंबे समय से पढ़ाई से अलग हैं जो लोग स्कूलों में पढ़ा रहे हैं प्राइवेट में या जहाँ भी, तो वो तो सब्जेक्ट से, विषय से, पढ़ाई से जुड़े हुए हैं।
हम्म, जी सर जी।
लेकिन जो अन्य कोई काम धंधा कर रहे हैं तो उनका पढ़ाई से नाता ही नहीं रह गया है।
हाँ एक्चुअल में सर हुआ क्या था मैं पढ़ने में तो पहले बहुत अच्छा था।
हम्म हम्म।
मेरा एकेडमिक मेरिट भी बहुत अच्छा है।
हम्म हम्म।
लेकिन अनफॉर्चुनेटली कहें या कुछ जैसा भी कहें लक होता है आदमी का टेट में मेरे मात्र 91 नंबर आए थे।
अच्छा।
तो उसमें टेट मेरिट में नहीं आ पाए थे बहत्तर हजार में।
हम्म हम्म।
उस वजह से फिर ये अफसोस ही रहा उसके बाद आगे जो दो टेट दिए एट्टी सेवन कभी एट्टी फाइव बस यही चलता रहा।
हम्म हम्म। अच्छा, जनरल कैंडिडेट हैं।
हाँ जनरल कैंडिडेट है सर।
हम्म हम्म।
और उसके बाद में परिवार का बर्डन मेरे ऊपर था तो बस खेती बाड़ी में अपने लग गए।
चलिए सही है, जिम्मेदारियां हैं तो बहुत सारी चीज़ें रहती हैं। आप जो है 2011 में TET PASS हैं 91 नंबर के साथ, पहली बार टेट हुआ था, किसी को कुछ पता ही नहीं था और डेढ़ घंटे का पेपर था, उसमें आपने 91 लाया, तो ये बढ़िया है, अच्छा स्कोर है।
हाँ।
कोशिश कीजिएगा फिर नेक्स्ट टाइम जो है जब भी आएगा तो जूनियर वाला ज़रूर से भरिएगा, और अगर प्राइमरी के लिए जो है एलिजिबल रहेंगे तो वो भी दीजिएगा।
हम्म, हाँ। जी सर जी। तो
गजट तो आना ही है, आना ही जा रहा है, तो एलिजिबल हो ही जाएंगे।
अच्छा अच्छा।
एग्जाम देने से होगा ना ये कि पढ़ाई से टच में थोड़ा सा आ जाएंगे।
हाँ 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 सर कोशिश कर रहे हैं।
हम्म हम्म।
ये स्वयं के बच्चों को थोड़ा सा देखते रहते हैं तो उसी से काफी फायदा होने लगा है।
हम्म हम्म, पढ़ाने से तो होगा ही, रिवीजन हो जाता है ना।
हाँ हाँ सर।
तो चलिए जब भी आएगा नेक्स्ट टाइम तो दीजिएगा ज़रूर से।
हाँ।
और जो बहत्तर हज़ार आप कह रहे हैं तो वो तो बहत्तर हज़ार की भर्ती 2011 में जो आई थी उसमें सुप्रीम कोर्ट ने जैसा अभी उनहत्तर हज़ार में अड़सठ हज़ार में कट ऑफ गवर्नमेंट ने लगाया, ऐसे ही भर्ती जो बहत्तर हज़ार थी उसमें सुप्रीम कोर्ट ने कट ऑफ लगाया, तो कट ऑफ जो है पहली बार उसी भर्ती में लगा।
हम्म। हाँ सर।
तो सुप्रीम कोर्ट ने बहत्तर हज़ार जो भर्ती थी उसको पूरा कराया। और जो 2012 वाला जो था वो तो अवैध विज्ञापन था, तो उसका सुप्रीम कोर्ट ने पैसा वापस करने के लिए कहा था।
जी। हाँ।
तो अभी न्यूज आई है कुछ दिन पहले अखबार में आप पढ़े होंगे कि जो है इकतीस मार्च से पहले सबके अकाउंट में चला जाएगा।
सर सर उसी समय जब मतलब ये बारह सन बारह तेरह चौदह पंद्रह ऐसा कुछ रहा था उस समय आवेदन दिए थे।
हम्म हम्म हम्म।
तो उसमें डाला था तो मेरा पाँच छह जिलों से वापस हुआ था पैसा।
तो 2011 में एक बार लिया गया था, फिर 2012 में लिया गया था आवेदन।
बारह में लिया गया था उसके बाद प्रत्यावेदन करके भी डलवाए थे।
तो वो पुनः आवेदन जब कोर्ट में था मैटर तो कोर्ट ने कुछ जानकारी मांगा था तो फिर से आवेदन लिए गए थे।
फिर से लिए गए थे तो ये तीन बार तो ये हो गया।
हम्म हम्म।
और एक बार जो है ये फीस वापसी के लिए कुछ डीडी वगैरह की जेरोक्स लगा के भेजा था।
हम्म, दो बार ऐसा हुआ है। अभी तो अ, जो है 2018 में जब सुप्रीम कोर्ट से 2017 में ऑर्डर हुआ तो 2018 में फीस वापसी के लिए फॉर्म भरवाया गया है, तो सभी लोगों ने भरा है, जिसमें से कुछ लोगों को वापस हुआ है, जो लोग कोर्ट गए थे।
हाँ। हाँ, मुझे इतना ध्यान है मेरा पाँच छह जिलों से वापस आया था।
अच्छा, तो वो तो वो वो आपका जो है 2011 वाला होगा, उसमें शुरू में पांच जिलों में आवेदन करना था, फिर बाद में कोर्ट आदेश हुआ कि एक जिले में डीडी लगाकर बाकी जो है अन्य जिलों में उसका जीरोक्स लगाकर भर सकते हैं।
नहीं आया। हम्म। हम्म।
और अगर आपने एक से ज़्यादा अ, जो है डीडी लगाया है तो आप वापस ले सकते हैं, तो उसमें आपने लिया होगा वापस।
हम्म हम्म हम्म।
खैर ये तो पुराने मुद्दे हो गए, ये सब मैटर खत्म हो चुका है।
मतलब नहीं है।
हम्म अब उसमें कुछ नहीं होना है, सारी पुरानी भर्तियां क्लोज हो चुकी हैं।
हम्म।
अभी भी बहुत सारे लोग हैं जो कि कहते रहते हैं ये होगा, ऐसा होगा, वैसा होगा, सब झूठ है, उसमें कुछ नहीं होना है।
हम्म।
जो राष्ट्रीय शिक्षा नीति है वो आप लगातार सुनते ही होंगे, हम बताते रहते हैं, उसके तहत हर कक्षा में शिक्षक योजना गवर्नमेंट लेकर आने वाली है, उसके तहत होगा।
जी। जी।
तो जो बीएड का गजट रद्द हो गया है, इसके कारण जो है मैटर पेंडिंग है और वो गजट आने जा रहा है।
अच्छा सर कब तक आ जाएगा? वैसे सुनते तो आपकी बातें रहते हैं हम।
देखिए अ, पिछली बार लगभग ढाई तीन महीना लगा था, तो इस बार भी उम्मीद किया जा रहा था कि मीटिंग वगैरह होना है और थोड़ी समस्याएं बढ़ गई हैं तो थोड़ा ज़्यादा समय लगेगा।
हाँ हाँ।
तो अभी जो है संसद बैठने जा रहा है, चार से तेईस तक रहेगा।
जी। चार दिसंबर से?
हाँ हाँ।
अच्छा अच्छा।
तो उम्मीद है कि इसी में बिल पास हो जाएगा, उसके बाद एनसीटीई अपना गजट जारी कर देगी।
अच्छा। अच्छा सर बजट के साथ साथ ये जो है जो सुनते हैं कि ये आयोग भी बनना है तभी भर्तियां निकालेंगे।
तो जो राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 में लागू हुआ है, उसके अनुसार सभी राज्यों को एक नया आयोग बनाना है और जितनी भी शिक्षक भर्ती होगी वो सारे शिक्षक भर्ती आयोग के माध्यम से करना है।
जी। जी। हाँ तो सर ये जब दोनों चीजें हो जाएंगी ना गजट भी आ जाएगा और आयोग भी बन जाएगा तभी तो कुछ होगा ना।
हम्म हम्म। तो आयोग जो है वो कैबिनेट से पास हो चुका था, सिर्फ गठन बाकी है और पिछले तीन दिन चार दिन से लगातार क्या हो रहा है आयोग गठन के लिए न्यूज आ रहे हैं।
जी।
उसके लिए अभी एक हफ्ते के अंदर आवेदन लिया जाएगा, उसका जो सदस्य चुना जाना है।
जी।
तो जो उनके मानक हैं उसके अनुसार आवेदन लिया जाएगा। एक आध हफ्ते में बताया जा रहा है कि विज्ञापन आ जाएगा। और कोई भी विज्ञापन आता है तो जानते हैं हफ्ता दस दिन पंद्रह दिन समय दिया जाता है आवेदन करने के लिए।
अच्छा अच्छा। हम्म।
और फिर आवेदन हो जाएगा, मान लीजिए पंद्रह दिन बीस दिन समय देते हैं और उसके बाद फिर उसमें से चयन प्रक्रिया शुरू होगी।
हाँ सर जैसे
तो अखबार न्यूज। हम्म हम्म,
आयोग आय आयोग से फॉर्म निकल जाएंगे वैकेंसी आ जाएगी और आवेदन शुरू हो जाएंगे।
आप अभी समझे नहीं, जो नया आयोग बनाया जा रहा है तो उसमें काम करने के लिए सदस्यों की जरूरत तो होगी ना, अधिकारियों की।
जी। हाँ हाँ बिल्कुल होगी सर।
तो उसके लिए अभी एक हफ्ते के अंदर आवेदन आएगा और जो लोग आवेदन करना चाहेंगे, जो योग्यता होगी वो लोग आवेदन करेंगे।
हम्म।
और फिर आवेदन के बाद चयन होगा, तो लगभग लगभग इसमें एक महीना डेढ़ महीना समय लगने वाला है, यानी दिसंबर ले लीजिए और जनवरी का आधा ले लीजिए।
हाँ हाँ।
तो इधर जो है अ, तब तक गजट भी पास हो जाएगा बुलाने के बाद।
अच्छा अच्छा साथ में।
हाँ, उधर जो है यूपी गवर्नमेंट ने अपना जो ये काम भी शुरू कर दिया है।
हाँ।
तो एक डेढ़ महीने में ये भी काम हो जाएगा। तो इसी के बाद जो है शिक्षा में समायोजन भी होना है, TET PASS वर्षवार नियुक्ति भी होना है, ये सारी चीजें क्रम से धीरे धीरे शुरू होंगी।
अच्छा। तो सर जैसे मैं बीएड 2010 हूँ और टेट 11 और सुपर टेट की अभी कोई आवश्यकता नहीं है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। हाँ, सुपर टेट की कोई आवश्यकता नहीं है। सुपर टेट उनको देना है जो यूपी गवर्नमेंट जब नई भर्ती निकालेगी सुपर टेट वाली, उसमें सुपर टेट होगा।
हाँ।
ये वर्षवार नियुक्ति में सुपर टेट नहीं होगा, लेकिन पढ़ाई की जरूरत यहाँ भी पड़ेगी।
हम्म।
इंटरव्यू डेमो, राष्ट्रीय शिक्षा नीति ये भी कहता है कि हर शिक्षक भर्ती में इंटरव्यू डेमो अनिवार्य।
हाँ सर मैंने मैंने एक अपने साथी से डिस्कस किया था आपका ही नाम लेके कि पुनीत सर बताते रहते हैं।
हम्म हम्म। हम्म
तो उन्होंने हमसे ये कहा था बोला हाँ ये डेमो हो सकता है और इंटरव्यू भी मतलब उसमें रख सकते हैं।
हम्म हम्म।
तो उसमें होगा ये कि जो लोग अ, अच्छा जिनका प्रदर्शन रहेगा तो उन लोगों को होम डिस्ट्रिक्ट दे देंगे और जो लोग अच्छा प्रदर्शन नहीं कर पाएंगे तो उनको बोले वो बाहर अ, अपने हिसाब से कहीं देंगे लेकिन होगा सबका ये बोल रहे थे।
हम्म हम्म हम्म। हाँ हाँ, ऐसा ही हो, ये तो हम लगातार बताते ही रहते हैं, सुनते हैं, आप तो सुने होंगे।
हाँ।
तो लेकिन एक चीज बताइए, अगर आपको आपके घर से 200 250 किलोमीटर दूर भेज दे और 10 साल वहीं पड़े रहिए,
नहीं सर वो तो बहुत गलत हो जाता है।
<laughs> जितने लोग
हर आदमी बाद में फड़फड़ाता है।
जितने लोग नौकरी कर रहे हैं, कोई सात साल से, कोई दस साल से, कोई पंद्रह साल से, उनसे पूछिए कि वो दस साल पंद्रह साल से पड़े हुए हैं कहीं दूर।
हम्म,
अब वो रहने वाले हैं इधर जो है इलाहाबाद के, लखनऊ के, बनारस के, इस साइड के हैं, उठा करके उनको फेंक दिया है, चले गया कोई जो है पीलीभीत तो कोई सिद्धार्थनगर, कहीं कहीं पर एकदम।
सर जी।
अब ऐसे ऐसे जगह हैं जहाँ पर जो है बड़ी समस्याएं हैं, खाने पीने रहने हर तरह की समस्याएं हैं।
हाँ। बिल्कुल सर।
तो अभी तो लगता है कि नौकरी जहाँ मिलेगी चलो भाई नौकरी तो मिल रही है, तो नौकरी लिया जाए।
हाँ ये ये लगता है सर कि कहीं भी दे दें लेकिन कम से कम जॉब तो मिल जाए।
<laughs> अभी तो ये लगता है, जब नौकरी लग जाती है तो साल भर भी नहीं बीतता है, समस्याएं जो है फिर वो तंग करने लगती हैं। कोई भी चीज़ जो है थोड़े समय तक अच्छी लगती है, फिर वो अ, समस्याएं देने लगती हैं। कोई भी जगह आप घूमने भी जाएंगे तो शुरू शुरू में अच्छा लगेगा, लेकिन लेकिन हाँ, जब कुछ दिन वहाँ बिताना होगा तब लगेगा बस यहाँ से निकलो भैया, अपना क्षेत्र ही जो है वो अपना घर ही बढ़िया है।
सही है सर, ह्यूमन है। हाँ, सही है सर।
खैर तो जो भी हो, देखिए एग्जैक्टली क्या होगा, कैसे होगा, क्या करेगी गवर्नमेंट, कोई नहीं जानता है। वो जब डिक्लेयर करते हैं तभी पता चलता है।
बिल्कुल सर।
तो राष्ट्रीय शिक्षा नीति में जो कुछ लिखा है उस हिसाब से अपने को तैयार रखना है, ताकि जो परिस्थिति आए हर परिस्थिति के लिए हम तैयार रहें।
जी।
तो जब वो कह रहा है इंटरव्यू डेमो अनिवार्य, और अभी अभी देखिए केंद्रीय विद्यालय की भर्तियां हुई हैं, वहाँ सब में इंटरव्यू और डेमो होता है।
बिल्कुल सर। जी। हाँ वहाँ तो होता है सर।
हम्म तो बहुत सारे लोगों को रहता है कि अरे इंटरव्यू डेमो तो खत्म हो रहा है, तो वो इंटरव्यू डेमो खत्म हो रहा है, क्या हो रहा है, वो सब पुरानी बातें हो गई।
हाँ।
अब राष्ट्रीय शिक्षा नीति लागू हो चुका है, उसमें साफ साफ लिखा है कि अ, किसी भी शिक्षा विभाग में किसी भी अ, पद पर, चाहे वो प्राइमरी का हो या टीजीटी हो, पीजीटी हो, कोई भी हो, सभी शिक्षक भर्ती में इंटरव्यू डेमो अनिवार्य।
हम्म, हम्म,
ये क्यों अनिवार्य? ताकि जब आप परीक्षा तो आप दे दिए, आप कैसे दिए वो आप जानते हैं, हो सकता है कोई जुगाड़ से नंबर लाया हो, हो सकता है कोई नकल वकल कुछ भी करके ले आया हो।
हाँ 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 सर।
लेकिन जब इंटरव्यू पैनल के सामने जाता है तो वो पैनल देखता है ना कि व्यक्ति कैसा है, पढ़ा पा रहा है, नहीं पढ़ा पा रहा है, सारी चीज़ों का मूल्यांकन होता है।
सही है।
तो इंटरव्यू डेमो अनिवार्य है, होने वाला है ये।
हम्म।
तो उस हिसाब से मान कर चलिए कि होता है तो पढ़ाई तो चाहिए ही, हर हाल में चाहिए।
बिल्कुल।
तो पढ़ाई के लिए जो है ऐसे मन लगता नहीं है लोगों का, कहीं ना कहीं व्यस्त हैं, तो इसीलिए कहते हैं भैया फॉर्म भरो।
हम्म।
फॉर्म भरने से ये होता है कि एक जो है टारगेट मिल जाता है कि ये चीज़ हमें इतने दिन में तैयार करना है, एग्जाम देना है।
हाँ। सर बस इसीलिए हम सोच रहे थे कि आज सीटेट का डाल दें, लेकिन थोड़ा सा क- सुबह फोन लगाया आपको तो स्विच ऑफ आ रहा था।
हम्म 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 हम्म।
तो हम सोच रहे थे कि सर से एक बार बात हो जाए तो हम आज लास्ट डेट है तो आज हम कर लें काम।
अरे अ, दोनों ना सही, जूनियर कम से कम डाल दीजिए, अभी भी आठ बज रहा है, बारह बजे तक होगा टाइम, डाल दीजिए। देख लीजिएगा वेबसाइट वेबसाइट खोल करके देख लीजिएगा, ओपन है अगर साइट अभी हो रहा है, आधा एक घंटा में आप मोबाइल पर ही कर लेंगे सब, आधा घंटा भी नहीं लगेगा, दस पंद्रह मिनट में कर लेंगे, सारे डॉक्यूमेंट्स लेकर बैठेगा, जो जो पूछता जाएगा एक एक चीज भरते जाइएगा, कर लेंगे मोबाइल पर ही।
हाँ तो सर जो हम्म। हम्म, ठीक है सर, देखते कोशिश करते हैं।
कोशिश कीजिए। और वैसे आप पास हैं तो ज़रूरत तो इतनी नहीं है, लेकिन भर देंगे तो कम से कम ये होगा कि हाँ हमें सी टेट देना है, तो सी टेट के अनुसार जब पढ़ेंगे तो उतना जो है आपका रिवीजन होगा, एक टारगेट मिल जाएगा।
हाँ। हाँ। जी सर।
और होना तो है ही है, बीएड का गजट आना वो कंफर्म है, बीएड वैलिड होगा, उसमें कहीं फुबट नहीं है, क्योंकि राष्ट्रीय शिक्षा नीति कहता है कि सिर्फ और सिर्फ डिग्री रहेगा, बीएड डिग्री, चार वर्षीय, दो वर्षीय, एक वर्षीय, सारे डिप्लोमा बंद होने जा रहे हैं।
अच्छा। हाँ सर।
तो जो लोग डिप्लोमा किए होंगे, डीएड, डीएलएड या जो भी, तो ये सारे कोर्स बंद हो जाएंगे।
हम्म।
अब इनके जो है एडमिशन नहीं होंगे, आने वाले एक दो साल में ये पूरी तरह से बंद हो जाएगा। जो लोग कर चुके होंगे उनको 2030 तक लेने का जो है कहा गया है राष्ट्रीय शिक्षा नीति में।
जी।
तो बीएड किए हुए हैं, बीएड रहेगा, उसका गजट आने जा रहा है जल्द ही, वैलिड हो जाएगा। बस नियुक्ति की तैयारी कीजिए, पढ़ाई पर लग जाइए। इंटरव्यू डेमो होता है तो एकदम ऐसा तैयारी कीजिए कि एक भी क्वेश्चन ऐसा ना जाए कि जिसका आंसर ना दे पाइए, इस हिसाब से तैयार रहिए। एक नौकरी तो कंफर्म है, और वो भी अच्छे जगह आप अपने आसपास ही कहीं ले लेंगे।
अच्छा अच्छा।
हम्म।
सर एक चीज और पूछनी थी आपसे।
हम्म हम्म, बोलिए।
जानकारी नहीं थी इसलिए पूछ रहे हैं।
हम्म हम्म।
अपने यूपी में ये सुपर टेट ये जो अभी तेईस में या चौबीस में होगा, तो ये मतलब दूसरी बार हो रहा है या तीसरी बार?
हम्म हम्म। अब जो भी आएगा सुपर टेट वो तीसरी बार होगा। जब अड़सठ हजार पाँच सौ भर्ती आई थी तो उसमें सुपर टेट हुआ था, फिर उनहत्तर हजार आया उसमें सुपर टेट हुआ।
जी।
तो हाँ, अड़सठ हजार पाँच सौ में लिखित परीक्षा के आधार पर हुआ था।
अच्छा, दो बार हो चुका है। अच्छा।
और फिर उनहत्तर हजार में ऑब्जेक्टिव हो गया, जैसे टेट वगैरह देते हैं उसमें ऑब्जेक्टिव चार विकल्प रहते हैं वैसे।
हाँ, समझ गए सर।
हम्म हम्म। और अब जो नया आयोग बन रहा है तो ये जब निकालेगा, ये कराएगा, तो इसमें मान कर चलिए कि जैसे प्री मेंस होता है बिहार में जैसे हुआ है, वैसे दो पेपर रहेगा।
तो हम्म। हम्म। जी। हाँ, उसमें कुछ एकेडमिक का भी है।
हम्म हम्म।
हम्म।
धीरे धीरे जो है मानक कड़े होते जा रहे हैं, और आने वाले वक्त में प्राइमरी में भी शिक्षक भर्ती जो होगी वो विषय के अनुसार होगी।
हम्म। हम्म।
मैथ टीचर के लिए मैथ अनिवार्य कर दिया जाएगा, भैया मैथ होना ही चाहिए।
हम्म हम्म,
इंग्लिश टीचर के लिए इंग्लिश, जैसे टीजीटी पीजीटी में सब्जेक्ट होता है ना।
हाँ, सर हाँ।
हाँ, तो आने वाले कुछ सालों में, अभी तो फिलहाल नहीं, लेकिन आने वाले कुछ सालों में ये कंपलसरी हो जाएगा कि सब्जेक्ट टीचर यानी स्पेशलाइजेशन
हम्म। हम्म।
हम्म हम्म।
स्पेशलिस्ट ही रखे जाएँगे प्राइमरी लेवल पर भी।
सर एक्चुअल में था क्या कि मैं पहले जो है अ, काफी ओवर कॉन्फिडेंस में था, मैं किसी की सुनता ही नहीं था।
हम्म हम्म। किस बात को लेकर?
मेरी ये कमी थी सर, मुझे भूत सवार था एमबीबीएस डॉक्टर बनने का।
अच्छा।
तो सन 2000 में मैंने इंटर किया।
हम्म हम्म।
के बाद इलाहाबाद चले गए सर।
हम्म
तो वहाँ जो है करीब तीन चार साल ये जो है पीएमटी करते रहे।
हम्म।
लेकिन उसमें कुछ नहीं हुआ। बीडीएस एक बार हुआ था।
हम्म हम्म।
तो उसका निकल निकला भी, लेकिन पेपर आउट था वो।
हम्म
तो गवर्नमेंट ने दोबारा लिया पेपर, दोबारा में फिर से फेल हो गए।
हम्म।
तो बस तीन चार साल फिर मैं कुछ डिप्रेशन में आ गया, साल दो साल अपना ऐसे ही जो है पढ़ाई वढ़ाई सब छोड़ दी।
हम्म।
फिर उसके बाद फिर ग्रेजुएशन किया, तब फिर बीएड बहुत लेट हो गया।
हम्म।
पापा कहते रहे बीएड कर लो बीएड कर लो, मैंने नहीं किया।
हम्म हम्म।
फिर कुछ भी बीटीसी के चक्कर में भागते रहे, वो नहीं हुआ। फिर बाद में 2010 में बीएड हुआ मेरा कंप्लीट।
अच्छा।
हाँ, तो वह उस वजह से फिर जो तुरंत टेट आ गया, तो उस समय तो रन में थे।
हम्म हम्म।
तो टेट निकल गया, लेकिन उसके बाद फिर अपने जो है लाइफ में फंस गए अपने बच्चों में, तो बस फिर जो है जब से फिर पढ़ाई के टच में नहीं है, तो ये दिक्कत आ गई मेरे को।
हम्म हम्म। चलिए कोई बात नहीं, जो भी इस परिस्थितियाँ बनी उसके अनुसार आप जो उचित लगा करते गए।
हम्म,
आ, खैर जो बीत गया उसको छोड़िए, अब जो आगे होने जा रहा है उस पर नजर रखिए। और जो आपने अपने जीवन में अनुभव लिया है, चाहे वो अनुभव अ, आपके लिए लाभदायक था या कहीं आपका अहित हो गया, हम्म, या जो आप सोचते थे वो नहीं हो पाया, खैर अनुभव तो अनुभव है।
जी। हम्म, जी।
तो उस अनुभव से नेक्स्ट जनरेशन, चाहे आपके घर के बच्चे हों, चाहे आप जिन बच्चों को पढ़ाएँगे, उनको एक चीज़ बताइएगा कि बेटा जितनी जल्दी हो सके, जितनी जल्दी, चाहे नौकरी करो सरकारी या प्राइवेट, या कोई काम धंधा करो, जितनी जल्दी कमाना शुरू कर दोगे लाइफ उतनी बढ़िया हो जाएगी।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म, सब।
वास्तविकता यही है कि लोग जो है जब ये डिसाइड कर लेते हैं हमें यही चीज़ बनना है, और फिर वो भले सफल हो पा रहे हो ना हो पा रहे हो, एकदम पीछे पड़े हैं कि हम तो 10 साल हो गया इसी को रगड़ेंगे, अभी रगड़ते रहेंगे, या ये करेंगे वो करेंगे, उसमें जो है जीवन निकलता चला जाता है।
हम्म, हम्म, हाँ सर।
तो मैक्सिमम जो लोग जो है इंटर तक जाते जाते या ग्रेजुएशन तक जाते जाते कोई काम धंधा शुरू कर देते हैं। एक कमाई भी कर रहे हैं, फिर थोड़ा जो है समय दे रहे हैं, अपनी तैयारी भी कर रहे हैं।
हम्म। हाँ सर।
वो लाइफ में जो अचीव करना होता है वो भी कर लेते हैं, और उनकी लाइफ एक नॉर्मल स्पीड से ठीक ठाक चल भी रही होती है।
हम्म हम्म हम्म।
पहले ये जो होता है ना कि नहीं हमें तो एमबीबीएस करना है, ये करना है, वो करना है, तो ये चीजें जो है ठीक है अ, लेकिन अपने घर की परिस्थिति और अपनी परिस्थिति को देख कर हर चीज करना चाहिए।
हम्म।
जैसे हम अपने रिलेशन में एक चीज बताएं, तो हमारे एक चचेरी बहन है।
हम्म हम्म, जी।
अब पैसा काफी था, तो उनके पिताजी जो है अ, अपनी बेटियों को कि हम तो डॉक्टर बनाएंगे।
हाँ।
अब लगे पड़े थे, बेटियों को खूब पढ़ा रहे हैं, यहाँ कोचिंग वहाँ कोचिंग, बड़े बड़े आकाश इंस्टीट्यूट, यहाँ वहाँ, कभी दिल्ली पढ़ रही हैं तो कभी कलकत्ता में पढ़ रही हैं, जहाँ भी हो सका खूब पैसा खर्च कर रहे थे।
हम्म हम्म। हम्म हम्म
पैसा ही खर्च करने से नहीं ना होगा, बच्चे के अंदर क्या है, वो कैपेबिलिटी कितनी है, क्या कर सकता है, वो भी देखना होगा।
हम्म हम्म,
हम शुरू में एक दो बार उनको बताया कि ये नहीं कर पाएगी ये चीज, लेकिन अब चूंकि नेगेटिव बात कीजिए तो लोगों को खराब लगता है, लेकिन वो सच्चाई था।
हम्म, जी बिल्कुल।
खैर, कई साल उसमें बर्बाद हुआ, पैसा बर्बाद हुआ, फिर अंतिम में फाइनली जो है उसको ग्रेजुएशन कराया गया। ग्रेजुएशन करा करके फिर वही एमबीए वगैरह कोर्स करा दिया गया, और फिर फाइनली वो उसमें भी कुछ खास नहीं हुआ, फिर शादी कर दी गई।
हम्म हम्म।
तो समय नहीं बर्बाद करना चाहिए, अपने आप को देखते हुए हम क्या अ, कितने तैयार हैं, एक दो चार अटेम्प्ट देना चाहिए। फिर जो है कोई और लाइन, जैसे पिताजी आपके कह रहे थे बीएड करने के लिए, तो अ, जो है फिर अ, देख लेना चाहिए दूसरा ऑप्शन।
हम्म
और सबसे मुख्य, जितनी जल्दी कमाना शुरू कर दें बेहतर, सेल्फ डिपेंड होना बहुत जरूरी है।
हम्म, सही है सर।
हम्म तो जहाँ हाई स्कूल इंटर पास हुआ, उसके बाद जो है कमाना जरूरी है।
हम्म
हम ऐसे भी बहुत सारे लोगों को जानते हैं, अपने मित्र में अपने जूनियर्स को जानते हैं। एक जूनियर हमारा जो कि आ, वो आ, उसने शायद आईटीआई वगैरह कुछ किया था, तो उसके बेस पर एक कॉन्ट्रैक्ट पर नौकरी पा लिया, और कॉन्ट्रैक्ट नौकरी करने लगा और तैयारी भी करने लगा अपना।
हम्म हम्म हम्म। जी।
तैयारी करते करते अपना और भी डिस्टेंस से कुछ पढ़ाई वढ़ाई कर लिया, और फिर फाइनली जो है वो गवर्नमेंट जॉब हासिल कर लिया।
हम्म।
अभी फिलहाल गुजरात में है और बढ़िया पद पर है।
जी।
तो सैलरी भी बढ़िया और ऊपरी कमाई भी बढ़िया है। इंज, अ, सिविल में है इंजीनियरिंग, तो जानते हैं सिविल वगैरह में पैसा जो है काफी आता है, ऊपर से काफी जो है कमाई हो जाती है।
हम्म हम्म।
तो अब उसने कम उम्र में ही कर लिया था, तो उसको अनुभव होता चला गया, सीखता चला गया, और जो चीज वो काम कर रहा था वही वो पढ़ाई भी कर रहा था, वही परीक्षा दे रहा था, तो उसके लिए हर चीज आसान होता गया।
हम्म हम्म हम्म, सही है सर।
किताबी ज्ञान से कहीं ज्यादा जो है वो व्य- व्यवहारिक ज्ञान वो काम आता है।
हम आता है।
हम्म हम्म तो चलिए, जो अब अ, बीत गया समय उसको छोड़ा जाए, अब आगे जो होने जा रहा है अब उस पर फोकस कीजिए।
हम्म।
अभी थोड़ा थोड़ा घंटे दो घंटे, चौबीस घंटे होते हैं, चौबीस घंटे में घंटे दो घंटे भी किताबों को पलटते रहिए।
जी।
मार्केट से उठा लाइए एनसीईआरटी की किताबें, क्लास थ्री से शुरू कीजिए पढ़ना, एकदम बच्चों वाली चीजें हैं। एक एक किताब को चार चार छः छः बार पढ़िए, उसमें एक एक शब्द जो है बड़े ध्यान से, एक एक सेंटेंस बड़े ध्यान से, क्योंकि एक ही सेंटेंस, एक ही शब्द के बहुत से मायने होते हैं।
बिल्कुल सर।
हम्म तो उन क्लास थ्री से शुरू कीजिए, एकदम बेसिक से, बच्चों वाली चीजें। एक किताब जो आराम से एक दिन में खत्म कर देंगे, उस किताब को चार दिन में चार बार पढ़ लेंगे।
हम्म हम्म।
और वहीं से क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं छोटी किताबों से। लोग जो है कंपटीशन की किताबें लेकर मोटी मोटी खूब पढ़ते हैं, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है।
हम्म हम्म।
कोई कंपटीशन आप उठा लीजिए, कोई भी किसी भी फील्ड का, इंजीनियरिंग का हो चाहे आईएएस हो चाहे पीसीएस, इंटर तक के सिलेबस से ही मैक्सिमम क्वेश्चन आते हैं।
हम्म हम्म सही है सर।
जिसने तीन से अ, जो है दस तक का सिलेबस तैयार कर लिया, उसका बेस तैयार हो गया, और इंटर तक का अगर उसने बुक तैयार कर लिया तो वो कंपटीशन के लिए एकदम तैयार हो गया।
बिल्कुल सर, सही बात, सही बोला आपने।
जितने आईएएस पीसीएस के कोचिंग है, चले जाइए दिल्ली में पता कर लीजिए, दृष्टि हो कोई भी हो, वो जाने के बाद सबसे पहले छह महीना एनसीईआरटी पढ़ाते हैं।
हम्म हम्म। हम्म हम्म
कहेंगे बेटा ये छह से लेकर के इतने क्लास तक के ये किताबें खरीद के पढ़ना शुरू करो, वही पढ़ाएंगे। और जितने कंपटीशन किताबें हैं खरीदिए, उस पर ऊपर क्या लिखा होता है, एनसीईआरटी बेस्ड।
हम्म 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 हम्म,
सब एनसीईआरटी को बेस बना करके लिखी जाती हैं, क्योंकि इंटर तक के सिलेबस से ही मैक्सिमम चीजें पूछी जाती हैं।
हम्म, सही है सर।
हम्म तो बस अ, फ- देखिए अभी समय है, फॉर्म भर सकते हैं तो भर दीजिए। भर जाता है तो अच्छी बात, नहीं भी भरता है तो कोई बात नहीं, लेकिन किताबें लाकर पर डे घंटे दो घंटा पढ़ना शुरू कर दीजिए।
हम्म ठीक है सर, थैंक यू सर.
हम्म हम्म वेलकम.
एक एक चीज और बताइए सर।
हम्म हम्म।
अ, ये पूछ रहे थे कि जैसे हमने अभी पूछा आपसे सुपर टेट यूपी में कितनी बार हो चुका है, तो आपने बताया।
हम्म हम्म, दो बार।
हाँ, मैंने गूगल कर लिया था लेकिन उसमें सही जानकारी नहीं दे रहे थे।
अरे गूगल एक सर्च इंजन है, और वो क्या करता है कि जितने भी वेबसाइट दुनिया में बने हुए हैं, जो भी ऑनलाइन चीजें हैं जहाँ कहीं भी हैं, उनमें से वो सर्च करके चीजों को सामने लाकर रख देता है कि भैया यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर ये चीजें हैं।
हाँ, हम्म। ये कुछ
तो इसका आंसर जो है कहीं किसी ने कभी लिखा नहीं होगा, इस तरह की बात कहीं किसी ने कभी की नहीं होगी, तो वो कैसे देगा।
हाँ हाँ, ये केवल एक बताया था कि उन्नीस में हुआ है।
हम्म हम्म।
बस तो वही म- मैं कंफ्यूज था कि अब आज ये हुआ कि जब जब सीटेट का फॉर्म डालने गए तो वो जो है कैफे वाला बोला बोला भाई साहब वो भी बीएड है।
हम्म हम्म हम्म
बोला भाई साहब आप ये सीटेट के चक्कर में पड़े क्यों हो, क्योंकि य- यदि आपका ये क्वालिफाई भी हो जाएगा तो उसके बाद आपको सुपर टेट देना है, और सुपर टेट में आपकी एज एक्सपायर हो गई।
हम्म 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 हम्म, अच्छा।
मेरा आज जो है मैंने जो कैलकुलेट किया तो चालीस साल चार महीने आ रहा।
अच्छा।
तो मैंने कहा यार सुपर टेट में एज लिमिटेशन है, बोला हाँ एज लिमिटेशन है।
हम्म।
इस वजह से मैं थोड़ा और रह गया।
देखिए वो बात बिल्कुल वो बात बिल्कुल सही बोले हैं, लेकिन देखिए अ, हर व्यक्ति का सोचना अलग होता है, और हर व्यक्ति का एक ही चीज का अलग अलग उपयोग होता है।
फिर हम्म हम्म,
चीज एक ही है लेकिन हर व्यक्ति अलग अलग यूज करेगा।
जी सर। हम्म।
तो जो सुपर टेट है उसमें तो एज लिमिट रहता ही रहता है, लेकिन समय समय पर छूट भी तो मिलती है।
हाँ।
ठीक है, आप आरक्षित वर्ग के नहीं हैं, लेकिन जो है कई सालों से भर्तियाँ नहीं आई हैं, तो बहुत सारी भर्तियाँ अभी चल रही हैं, जो निकल रही हैं, उनमें जो है इस कारण से एज में छूट दिया जा रहा है कि काफ़ी लंबे समय से भर्ती नहीं आई या फिर जो है लॉकडाउन वगैरह लगा था तो उसके कारण से छूट दिया जाए, कोई ना कोई कारण ऐसा बन जा रहा है तो लोग उसमें डिमांड कर रहे हैं।
हाँ सर। हाँ। ये जैसा आप जैसा आप बोल रहे हैं ये फैक्टर मैंने सोचा था कि कहीं गवर्नमेंट छूट ना दे दे।
हम्म हम्म।
तो फिर ये करना अच्छा रहेगा सी टेट अगर हो जाता है तो सुपर टेट भी दे लेंगे और नहीं होता है तो हमारे पास टेट ग्यारह है ही।
हम्म हम्म।
तो आवश्यकता यदि पड़ी तो हम सुपर टेट तो दे ही सकते हैं।
हाँ तो सुपर टेट तो सेकंड स्टेज हो गया। और आप जो है टेट पर टेट का फॉर्म भरने गए थे तो पहला फोकस टेट होना चाहिए था कि भरना है हमें तो सी टेट भरिए, इसमें कोई एज लिमिट नहीं है हम्म इसमें कोई दिक्कत नहीं है।
हाँ। जी। हाँ हाँ।
और जो वर्षवार नियुक्ति वगैरह हम बताते हैं उसमें तो एज से कोई दिक्कत आने ही वाला नहीं है।
हम्म हम्म।
और एक चीज़ जानिए कि जिस दिन आप गवर्नमेंट जॉब में आ जाएंगे, आपको जानकारी होगा कि गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ को तरह तरह की छूट मिलते हैं, नई जो भी आ, आगे भर्तियां आती हैं उनमें आवेदन करने के लिए, तो उम्र में भी छूट मिलता है।
जी। हम्म, बिल्कुल सर।
हम्म, तो टेट या सी टेट अभी पास किए रहेंगे जूनियर वाला भी, जब ज्वाइन कर लेंगे तो फिर जूनियर के लिए या टीजीटी पीजीटी जहाँ कहीं भी जो कुछ भी होगा उससे संबंधित फिर आगे का प्लान करेंगे।
हम्म। हम्म, जी सर।
हम्म तो जूनियर का भी कोई टेट है कि नहीं पास?
नहीं सर जूनियर का 87 नंबर था नहीं हो पाए थे पास।
तो अभी कोशिश कीजिए आज भर दीजिए सी टेट, जूनियर वाला तो हर हाल में भर ही दीजिए, बीएड पर ही भरिए, छोड़िए प्राइमरी अगर नहीं भरना चाह रहे हैं तो मत दिखाइए डीएलएड वगैरह, बीएड से ही भर दीजिए जूनियर वाला।
जी। हम्म,
वो जूनियर के लिए तैयारी करेंगे तो इंटरव्यू वगैरह का भी आपका जो पर्पज है वो भी हो जाएगा।
ठीक है सर। हम्म हम्म।
और अगर सुपर टेट आता है उसमें एज वगैरह छूट रहती है तो पढ़ाई किए रहेंगे वो भी वहाँ काम आएगा। और और ये जो हर वर्षवार नियुक्ति हम बता रहे हैं इसमें हो जाएगा तो फिर पाँच साल की उम्र ऐसे ही छूट मिल जाएगी गवर्नमेंट एम्प्लॉय होने के नाते।
बिल्कुल।
तो जो है आप जूनियर की भर्ती आएगी या और कुछ आवेदन करना चाहेंगे उसके बेस पर जहाँ कहीं भी, तो वो भी प्लस पॉइंट रहेगा।
पाँच साल की छूट गवर्नमेंट एम्प्लॉय होने के नाते?
हाँ मिलती है गवर्नमेंट एम्प्लॉय को सरकारी भर्तियों में उम्र में छूट।
अच्छा सुपर टेट करने के लिए?
कोई भी सरकारी नौकरी कर रहा है और वो चाहता है कोई भी भर्ती निकली है उसमें आवेदन करना,
जी। अच्छा अच्छा।
या अगर आप प्राइमरी में हो जाएंगे तो क्या आप नहीं चाहेंगे कि हम जूनियर में हो जाएं, टीजीटी में हो जाएं और ऊपर चलें?
हम्म, बिल्कुल सर।
तो आपको जो है गवर्नमेंट एम्प्लॉय होने के नाते सभी भर्तियों में कुछ न कुछ छूट मिलता है गवर्नमेंट एम्प्लॉय को।
हम्म, हाँ सर हाँ।
तो उम्र में छूट मिल जाएगा। और मान लीजिए आप अभी सी TET PASS कर लेते हैं जूनियर वाला, इस जो 2024 आ रहा है इसमें आप ये वर्षवार नियुक्ति में पा जाते हैं प्राइमरी की नौकरी।
जी। हुँ। हुँ।
तो तुरंत ही जब भी जूनियर की भर्ती आएगी और आप ऑलरेडी सीटेट पास रहेंगे तो आवेदन करके उसमें प्रयास करेंगे।
बिल्कुल सर, बिल्कुल।
हम्म, पॉजिटिव सोच करके चलिए, ठीक है।
ये तो पक्का ही है।
और कैफे वाले ने बिल्कुल सही बात कहा, लेकिन सारे फैक्टर को देखते हुए, सारी चीज़ों को देखते हुए पॉजिटिव सोच करके अपना कर्म किया जाए, आगे जो आएगा देखा जाएगा, जैसा होगा वैसा किया जाएगा।
हुँ। हुँ। हाँ सर, सही कहा आपने।
हम्म तो फॉर्म देखिए अभी आठ साढ़े आठ हो रहा है, अगर भर सकता है तो भर दीजिए, कम से कम जूनियर तो जरूर से।
हुँ, प्रयास करते हैं सर।
हम्म हम्म।
और ये उम, जो जनरल कैंडिडेट को ईडब्ल्यूएस का लाभ मिलता है।
हाँ।
तो अभी ईडब्ल्यूएस का तो मैंने फॉर्म बनवाया नहीं।
नहीं तो बिना ईडब्ल्यूएस का सर्टिफिकेट बनवाए कैसे आप कोई कहीं भी आवेदन करेंगे, वो तो दिखाना पड़ता है।
नहीं, ईडब्ल्यूएस मैंने कहीं भी अभी लगाया नहीं था, अभी टोटल जनरल कैंडिडेट से फाइट कर रहे थे।
तो आप जनरल कैंडिडेट से फाइट कर रहे थे, ईडब्ल्यूएस के चक्कर में पड़िए भी नहीं, उसमें आपको बनवाने में ही खर्चा कुछ ना कुछ आएगा, पाँच सौ हज़ार रुपये सुनते हैं खर्चा हो जाता है और एक साल के लिए ही होता है।
हाँ, हाँ। जी।
और ईडब्ल्यूएस बनवा करके कोई विशेष लाभ अभी तक हम नहीं देखे हैं, कोई विशेष लाभ किसी को मिला है। आप जब इतने टैलेंटेड हैं, ऑलरेडी इतना कुछ आप किए हैं, तो आपको हमें नहीं लगता है कि जरूरत है।
हाँ।
खैर आपकी अपनी इच्छा है, बनवाना चाहें बनवा लीजिए।
जी, जी।
और अभी तो सीटेट भरना होगा तो अभी आपका तो बना ही नहीं है तो ईडब्ल्यूएस दिखा नहीं पाएंगे।
अभी नहीं, हम उसको मार्क नहीं करेंगे।
हम्म हम्म तो अभी जैसे भी भर दीजिए, अगर बनवा लीजिएगा तो उसका फायदा फिर देखिएगा आगे जहाँ ले सकिएगा लीजिएगा।
हाँ।
चलिए और कुछ?
सर एक चीज और लास्ट।
हम्म हम्म।
जैसे ये KVs, NVs और D double D triple S B जो दिल्ली बोर्ड वाले, इनमें यदि कोई वो क्या नाम इंटरव्यू वगैरह या इनके लिए आवेदन करते हैं तो इसमें तो यूपी टेट से काम चलने वाला नहीं, सी टेट चाहिए इनके लिए।
हम्म हम्म। हम्म। देखिए आप यूपी की भर्ती के लिए देखेंगे तो यूपी का टेट चाहिए और सी टेट, इन दोनों में से कोई भी हो। लेकिन यूपी से जैसे आप बाहर जाएंगे, चाहे केंद्र का या किसी और राज्य का, तो जो यूपी यूपी का टेट है वो यूपी के अंदर ही, और यूपी के बाहर जैसे जाएंगे केंद्र का है तो वहाँ सिर्फ सी टेट चाहिए, और किसी और राज्य का है तो या तो सी टेट या तो उस राज्य का टेट।
तो सर सी टेट चाहिए। हाँ तो सर जैसे आज हम सी टेट का प्रयास कर रहे हैं और भगवान ने कहा यदि ये हो गया तो सी टेट के बाद KVS का आवेदन कर सकते हैं।
हम्म हम्म हम्म। बिल्कुल बिल्कुल, KVs में आए भर्ती, नवोदय में आए भर्ती, या दिल्ली जो है सीनियर सेकेंडरी का आए सबऑर्डिनेट का, तो सब में आवेदन कर सकते हैं आप। कहीं भी सीटेट रहेगा तो आप दूसरे राज्य में भी कहीं कोई भर्ती आएगी सब में आप जा सकते हैं।
यहाँ एज का फैक्टर रहेगा सर?
देखिए हर भर्ती के कुछ नियम शर्त होते हैं, जहां पर जब जो भर्ती निकलती है उसके सारे नियम कानून जो भी हैं उसको डिटेल में पढ़ा कीजिए, अपने से डाउनलोड कीजिए जैसे बिहार भर्ती आई थी तो डाउनलोड करके भ- भरना है या नहीं भरना वो बाद में की बात।
हुँ, हुँ।
पहले अ, उसका नोटिफ़िकेशन डाउनलोड करके पढ़ना चाहिए था पूरा, उसमें ख़ास-ख़ास चीज़ें पूरा पढ़ने में बहुत लंबा होता है।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
सब आपके मन में आया उम्र को लेकर के।
हुँ।
उसमें ऐज वाला खोज लीजिए कहाँ पर है, उसको पढ़ लीजिए।
हुँ।
सिलेबस की बात है, सिलेबस कहाँ पर है, क्या-क्या पूछेगा, वो अलग खोज लीजिए जिसमें कि किस जगह पर लिखा है वो पढ़िए, पूरा पढ़ेंगे बोरिंग हो जाता है। और दिमाग में जो-जो चीज़ें आ रही हैं कि ये हमें जानना है ये हमें जानना है, वो पार्ट खोज लीजिए कहाँ पर है।
हाँ सर।
खोजने का तरीका ये है कि एक-एक पेज ऊपर करके नज़र डालिए या तो फिर जो अ, पेज है पीडीएफ वगैरह उसमें सर्च का ऑप्शन ऊपर लेंस जैसा बना होता है, उसमें आप कोई शब्द लिख देंगे, जैसे उम्र मान लीजिए आपको खोजना है, तो उसमें अगर हिंदी में है तो उम्र लिखिए, इंग्लिश में है तो ऐज लिख के सर्च मार दीजिए, वो शब्द जहाँ-जहाँ प्रयोग हुआ होगा, वो आपको फटाफट खोज करके दे देगा।
हाँ, मैं हुँ। हुँ, हुँ।
वो पार्ट पढ़ लीजिए, मत पढ़िए पूरा।
अच्छा।
तो कोई भी विज्ञापन आता है उसको एक नज़र ज़रूर से देखा कीजिए, उससे क्या होता है कि नॉलेज बढ़ती है, तो आपको कभी कन्फ्यूजन नहीं होगा कहाँ क्या नियम कानून है।
हुँ। हुँ।
तो कोई भी भर्ती आएगी उसके अपने नियम शर्तें होती हैं, उन शर्तों को हर हाल में पूरा करने वाला ही आवेदन कर सकता है।
हुँ, हुँ। हुँ।
अगर उन शर्तों को पूरा नहीं कर रहा है, तो वो आवेदन नहीं कर सकता और अगर बिना नियम शर्तों को पूरा किए आवेदन कर रहा है तो एक तरह से इल्लीगल काम कर रहा है।
हुँ।
और अभी बिहार भर्ती में क्या हुआ है कि इस तरह का जो है गलत जानकारी दे करके कुछ लोगों ने आवेदन किया, कुछ क्या बहुत ज़्यादा लोगों ने।
हुँ। हाँ सर।
और वो पास भी हो गए परीक्षा, मेरिट लिस्ट में भी नाम आ गया और क्या कि उनका जो है अ, कुछ लोग इन चले गए, जॉइनिंग लेटर भी ले लिए तो उनको भी नोटिस जारी हो गया।
हुँ, हुँ।
और कुछ लोग जो है गए तो नहीं नोट अ, लेने अ, जॉइनिंग लेटर तभी उनका भी जो है एक नोटिस जारी होगा, भैया आप जो है जब स्पष्ट किया गया था कि ये क्वालिफ़िकेशन वाले ही आवेदन करेंगे, आपने क्यों गलत जानकारी दे करके ये किया बताइए, अन्यथा आपके खिलाफ जो है कार्रवाई की जाएगी।
<laughs> हाँ। हाँ। हुँ।
तो नौकरी के लिए जब आवेदन कीजिएगा, तो कोई भी जानकारी कभी भी छुपाइएगा नहीं, कोई भी जानकारी गलत मत दीजिएगा, वहाँ एकदम सही-सही।
हुँ, हुँ।
अब ये सीटेट पास करना है, तो सीटेट पास करने के बाद आप इस सर्टिफ़िकेट को कल को कहीं यूज़ करेंगे, नहीं करेंगे, वो आपकी मर्ज़ी है, इसको तो अभी एग्ज़ाम देने के पर्पज़ से आप भर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं।
बिल्कुल। हुँ।
लेकिन नौकरी वाले में गलत जानकारी नहीं।
हाँ सर। हुँ, हुँ, हुँ।
और अभी ईडब्ल्यूएस की हम लोग बात कर रहे थे, तो हमसे जब भी कोई आरक्षण की बात करता है, तो एक एक सलाह सिर्फ़ देते हैं, चाहे वो जनरल का हो, चाहे ओबीसी, एससी, एसटी, एक चीज़ कहते हैं कि अगर आप बैसाखी का सहारा एक बार लेना शुरू कर दोगे तो आपको बैसाखी की आदत पड़ जाएगी।
हाँ सर, हाँ। हाँ। हाँ सर, ये बात बिल्कुल सही है सर। हुँ।
अपना लक्ष्य हाई रखा जाए ना कि अगर जो है अ, हमें टेट सीटेट देना है, उसमें 60 परसेंट जनरल के लिए माँगा है, ओबीसी, एससी, एसटी के लिए 55 परसेंट तो चाहे वो ओबीसी, एससी, एसटी वाला हो, चाहे जनरल वाला हो, 60 परसेंट की क्यों सोचना, हम 100 परसेंट की सोचे ना, 150 में 150 प्रश्न हल करके आने हैं, हमें पूरा नंबर हासिल करना है।
हुँ। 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 हुँ, हुँ। हुँ।
अब उसमें 5, 10, 15 नंबर कहीं कुछ गलत हो जाएगा, छूट जाएगा, कोई बात नहीं।
हाँ सर। हुँ।
हम्म, कोई मायना नहीं रखता।
अब अगर अब अगर जनरल वाला 90 नंबर सोच करके जाए एग्ज़ाम देने और 90 नंबर का वो टारगेट लेकर चला था, 90 नंबर का करके आया, बड़ा खुश है। और गलती से दो प्रश्न गलत हो गए तब?
<laughs> हो
या ओबीसी एससी वाला बयासी सोच कर चला था, आया चेक किया हाँ, मेरा बयासी बन रहा है और इत्तेफाक से दो प्रश्न, एक प्रश्न कहीं से गड़बड़ हो गया तो एक दो नंबर जहाँ कम हुआ तो बाहर।
बिल्कुल सर।
और जब 150 में 150 टारगेट रहेगा और पाँच गलत हो जाए, 10 गलत हो जाए, 15 गलत हो जाए, 20 गलत हो जाए, तब भी तो आप जो है पास तो है ना।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल सर।
टारगेट हमेशा हाई रखिए और कोशिश कीजिए कि चाहे वो कोई भी कैंडिडेट हो, जनरल, ओबीसी, एससी, एसटी के आरक्षण ठीक है, आप सर्टिफिकेट लगाइए, सब कुछ कीजिए, लेकिन आरक्षण को दिमाग में ले करके मत चलिए। आप मैक्सिमम को सोच के चलिए कि हमें अधिक से अधिक स्कोर करना है।
हम्म, सर आपकी यही बात अच्छी लगती है। <laughs>
देखिए सोच ऊंची रहेगी तो होगा ही नहीं कि कभी आप बाहर हो जाइए।
हाँ हाँ।
अब जो ऑलरेडी एकदम मिनिमम सबसे कम वाला लेकर लक्ष्य चला है, अब थोड़ा सा भी चूक हुआ तो, तो वो तो पूरी तरह से बाहर हो जाएगा।
हाँ। बिल्कुल सर।
तो बस अपने सोच को ऊपर हाई रखिए, जितना आप अपना एफर्ट डाल सकते हैं, जितना कर सकते हैं, मैक्सिमम देने की कोशिश कीजिए, सफलता मिलेगी। हो सकता है थोड़ा वक्त लगे लेकिन मिलेगी जरूर।
ठीक है सर, थैंक यू.
हम्म हम्म वेलकम. चलिए तो देख लीजिए, अगर भरना है फॉर्म तो भर दीजिए, टाइम है अभी।
हाँ हाँ सर, देख रहे हैं।
हम्म हम्म चलिए ठीक है, रखें फिर।
हाँ सर, बस याद रखना हमें, हमारा नाम प्रवीण कुमार पटेरिया है।
बिल्कुल बिल्कुल।
झांसी से।
हम्म हम्म।
ठीक सर।
हम्म ठीक है, रखते हैं।
ठीक, थैंक यू सर, नमस्ते।
हम्म वेलकम. हम्म नमस्कार।